हाई दोस्तों मैं जेतंदर सर एक्ता टेक्निकल से एक्टी सी इलेक्टिकल में आपका स्वागत है आज मैं फिर एक नया टॉपिक लेकर के हाजिर हूँ टेक्निकल के कुछ ऐसे प्रिश्ण जिन में सभी प्रिश्णों का उत्तर सून ने रहेगा दोस्तों इस टॉपिक से प्रिश्ण टेक्निकल पेपर में कम से कम दो कुष्चन निश्चित रूप से ही पूछे जाते हैं चलिए दोस्तों समय को बरबाद ना करते हुए आगे चलते हैं लेकिन एक बात दोस्तों याद रखना कि यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो इस अपने मित्रों में सेयर करिए और उनको सब्सक्राइब करने के लिए बोलिए दोस्तों आपको केवल सेयर ही तो करना है और नए हैं तो सब्सक्राइब करना है और यदि आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा मोटिवेशन और जादा बढ़ेगा और हम आपको अच्छे से अच्छे वीडियो और नए नए टॉपिक लेकर के कंटिनिव हाजिर होता रहूंगा जिससे मैं आसा करूंगा कि आपका भविष्ष उज्वल हो और जल्दी से जल्दी आपको सफलता की सीड़ी प्राप्त हो चलिए दोस्तों प्रारम करते हैं यहाँ पहला कुश्चन है कि उत्क्रिष्ट गैसें जैसे रेडान है जीनान है और नैट्रोजन है यह सभी जो गैसें उत्क्रिष्ट गैसें जो हैं ठीक है इनकी संयोजकता सदेव सुन्य होती है अगला कुश्चन है जर्मन सिल्वर में सिल्वर की मात्रा सुन्य परसेंट ह होती है था कि जर्मन सिल्वर में जर्मन की मात्रा सून होती है तो जर्मन सिल्वर में अगर स्टे वर कि मातरा सोन परसेंट होती है तो नोझेसे नहीं है इसका मतलब है कि जर्मन सिल्वर में तावा जस्ता और निकल मिलाया जाता है तासे तावा जासे जस्ता और निकल इन तीन तावा मतलब सी यू जस्ता मतलब जैडिन और निकल मतलब एन आई ये तीन धातूंगों का मिस्रड होता है जर्मन सिल्वर ठीक है और जर्मन सिल्वर में यहां कहें भी आपका एजी या सिल्वर इसका नाम नहीं आया है अर्थार्थ जर्मन सिल्वर जर जो जर्मन सिल्वर रहता है उसमें सिल्वर की मात्रा नहीं मिलाई जाती है यह सिल्वर या चादी नहीं मिलाई जाती है तो इसको हम कहेंगे इसमें सिल्वर की मा सट्रा सूंडि पर सेंट हैं चलिए दोस्तों अगला कुश्चन है C2 परिपत जो केसेर्टिफ होते हैं सुद्द केसीटेष सरकिट उसका सकती गुडांग सदेयो सुनने होता है और धारतिय परिपत का जब सक्ति गुड़ाग सुनने होगा इसको हम पावर फेक्टर कहते हैं पी एफ इकल टू जीरो यह होगा कैसे क्योंकि जब कैपसेटिब सरकेट होगा तो इनमें करेंट और वोल्टेज की बीच में 90 डिगरी का डिफरेंस फिज डिफरेंस फिज अंतराल रहेगा यहां रहेगी धारा और यहां रहेगी बोल्टेज इसमें धारा बोल्टेज से 90 डिगरी लीड करती है या आगे रहती है और यह दी बोल्टेज की पच्छ में का जाए तो voltage current से 90 degree lag रहती है तो दोस्तो जब हम कास फाई का रखेंगे मान कास 90 रखेंगे तो इसका value हो जाएगा एक और थाथ power factor इसका value हो जाएगा सुनने जो power factor होगा वो सुद्ध धारतिय परिपत का सक्ति गुड़ांक सुनने होता है यहां दोस्तो सुद्ध धारतिय परिपत का सक्ति गुड़ांक सुनने होता है फिर लिखा है सुद्ध प्रेरकिय परिपत इसका भी सक्ति गुड़ांक सुनने होता है क्योंकि सुद्ध प्रेरकिय परिपत में जो phaser diagram बनेगा वो कुछ इस हिसाब से बनता है यहाँ पर आपका current रहाएगा reference में और voltage रहाएगा उपर के तरफ VL यहाँ दोनों के बीच में जो difference है यह phase angle बनेगा 90 degree का ठीक है तो यहाँ पर voltage current से lead करती है जबकि current voltage से lag करती है तो परिपत बोला जाता है lagging circuit ठीक है यह power factor यहाँ पर बोला जाएगा तो lag बोला जाएगा लेकिन कितना 0 lag जो सुद्ध प्रेरिकी परिपत यहाँ सुद्ध धार्ती परिपत कहेंगे तो सुद्ध प्रेरिकी परिपत में जो power factor आपका PF जो रहाएगा PF equal to कास 90 degree बराबर 0 लेकिन 0 यह होगा क्या lag होगा कि lead होगा इसको हम 0 lag कहेंगे और capacitor में अगर जाएगे तो उसको 0 lead कहेंगे चलिए दोस्तों आगे देखते हैं अगला point है सुद्ध धार्ती परिपत में सक्ती सुनने होगी तो सुद्ध धार्ती और सुद्ध प्रेरिकी दोनों में एक ही बार में देख लीजिए तो संपोर्ण पावर आपका सुनने हो जाएगा और दोनों परिपतों के लिए सक्ती का formula सेम होता है तो दोस्तों चैदार्ती परिपत रहे चैप्रेर्की परिपत रहे दोनों के लिए सक्ती कमान सुनने होगा अगला question है प्रारम में प्रारम में इस अधिकदारा से बचाने के लिए DC मोटरों में हम DC मोटरों में स्टार्टर लगाते हैं तो DC मोटरों में तीन प्रकार के स्टार्टर लगा जाते हैं पहला स्टार्टर होता है टू पॉइंट स्टार्टर ठीक है टू पॉइंट स्टार्टर इस स्टार्टर को फेस प्लेट स्टार्टर तो जो टू पॉइंट स्टार्टर होता है इसको फेस्प्लेट स्टार्टर भी कहते हैं इसमें दो पॉइंट होते हैं एक होता है ठीक है एक होता है पोर पॉइंट स्टार्टर ठीक है पोर पॉइंट स्टार्टर जो टू पॉइंट स्टार्टर होता है इसके द्वारा डीसी स्रेडी मोटर प्रारम की जाती है तो दोस्तों यहां पर दिया गया है कि प्रारम में डीसी मोटर में ब्रोदी भी दुद्वाग बल सूने होता है अगला है तुल लेकाली मोटर का स्लिप सूने होता है क्योंकि तुल लेकाली मोटर के जो आर्मिज जो इस्टेटर के पॉल होते हैं और रूटर के पॉल होते हैं दोनों पॉल आपस में इंटर लॉ थीके बरावर होती है जब ये दोनों गतियां बरावर रहेंगी तो वो वैसे तो कैसे तो WHY होता емся के यह मतलब तू ल हुआं जब दोनों गतियां यहां आपस में बराबर हो जाएंगी तह потू यहां यहां तो स्लिप हो जाएगी तो लिकाली मोटर के लिए सुने क्योंकि इसमें इस्टेटर की गती और रोटर की गती जो होती है वो दोनों की दोनों से मोती हैं से मोने के ना थे यहां पर तो लिकाली मोटरों का जो स्लिप होगा वो सुनने हो जाएगा जैसे तो लिकाली मोटर में ऐसे ही तो लिकाली परतिया बरतक में दोनों में सेम चीज होता है फिर सिलिप का मान मोटरों में सुनने से एक तक होता है एक दम बिलकुत सही बात है जो सिलिप होती है ये मोटरों में मोटरों में जो सिलिप का मान होता है एक से और सुनने तक होता है यह हम कहेंगे सुनने से एक तक होता है ठीक है सुन से एक के बीच अर्थात ये मान हमेस्था जो है ज्यादा तर पॉइंट में रहता है तो ज्यादा से ज्यादा इसका मान जो होता है वो 0.04 होता है ठीक है सिलिप का मान ज्यादा से ज्यादा 0.04 यह सबसे ज्यादा लिया जाता है ठीक है लेकिन है तो जैनेरेटरों में या जनेत्रों में सिलिप हमेशा रिडात्मक होता है ठीक है दोस्तों याद रखेंगे जैनेरेटरों में जो जैनेरेटर होता है उसमें सिलिप हमेशा ठीक है रिडात्मक होता है जैनेरेटरों में सिलिप हमेशा रिडात्मक होता है जब मसीन कोई तो सिल्व हो जाता है टू मैंनस य इस इस फॉर्मॉलियों को याद रखेंगे जब कोई मशीन ब्रेकिंग की पोजीशन में होगी उस समय सिलिप हमेशा टू मायनस ये येस होगा यह हम कह सकते हैं कि slip का मान एक से दो के बीच होता है चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अगला question यहां पर दिया गया है CV common base अब यहां पर बात आ गई आपकी amplifier की amplifier का स्योजन होता है तीन प्रकार से तो यहां पर कोई transistor है जैसे मान लीजिए यहां पर मैंने बनाया है यह NPN ट्रांजिस्टर ठीक है तो इस में इस ट्रांजिस्टर में जिस साइड में आपका arrow लगा होता है उसको इमीटर का जाता है नीचे के साइड में जहां पर T बनता है उसको base का जाता है अब एक से बचा इसको collector का जाता है ठीक है दोस्तों अब इस ट्रांजिस्टर को क्योंकि इसमें तीन टर्मिनल है तो इसको तीन विदियों से जोड़ा जा सकता है ठीक है तो जिसको नीचे यह ग्राउंड में कर दिया जाएगा वही उसका ठीक है संयोजन कहलाएगा तो यहां CB एसका मतलब है कामन बेस एमप्लीफायर परिपत का फेज परिवर्तन तो का मन वेस एमप्लीफायर का मन बेस का कंढिशन जब बने गा तो होता है पोजीइशन वहां पर यह रीजीए थोड़ा सा दूस्तों यह पोजीशन होता है इसको जो है ग्राउंड कर दिया जाता है यह position होता है side में load लगा देंगे side में भी यह ऐसे बनता है यह ठीक है common base का चित्र तो यहाँ पर common base होगा तो यहाँ पर common base में क्या लिखा common base amplifier परिपत का page परिवर्टा जो होता है यह zero degree होता है ऐसे ही common collector तो कामन कलेक्टर की जब बात आती है तो कलेक्टर को ग्राउंड कर दिया जाता है ठीक है यहां पर बेस रहेगा यह पोजीशन इसको ग्राउंड कर दिया जाएगा और इस साइड में यह इमिटर निकल जाएगा यह बेस हो गया यह आपका कलेक्टर जो कामन कलेक्टर कलेक् परणतु जब कामन सी रहेगा तो कामन इमीटर में फेज परिवरतन हमेशा 180 डिग्री होता है दोस्तों याद रखना यह बहुत ज़्यादा पूछा जाता है क्योंकि कामन इमीटर का एक सथी कामन कलेक्टर और कामन बेस का दोनों का सुन्य होता है अगला कुष्शन आज है सुन्य कैलविन पर सुन्य कैलविन पर कुछालक ऐसायोँ सुन्य कैलविन लाजता है तो यहाँ पर 0 Kelvin लिखा जाता है इसको ओके नहीं पड़ेंगे यह 0 है यह Kelvin है तो 0 Kelvin जो है 0 Kelvin पर सुद्ध सिल्कान कुछालक की बहाती बिवार करता है यह सुद्ध अर्द चालक कुछालक की बहाती बिवार करते है चलिए दोस्तों अगला कुछिचन है यहां रेडान गैस ठीक है रेडान गैस की वायू में प्रितिसत मातरा सुन यह गास वायू में नहीं पाई जाती एए इसको दुरलब गैस के नाम से भी ज만ाता है ठीक है यह घैस कब प्राप्त होती जब भूकम पाने वाला होता है उस पोजीशन में इस गैस की अधिकता वातावरण में बढ़ने लगती है चलिए दोस्तों अगला है निरबात फिलामेंट लेंप जैसे की कहा गया है निरबात तो किसी भी प्रकार की कोई भाई है ही नहीं तो कोई गैस नहीं है यहां तो कहा अगला है किसी खोकले गोले के अंदर अगला है किसी खोकले गोले के अंदर करें टो यह कोई रचा यहां आए किसी खोकले की गोले के अंदर बैदुत-च्रे सुनने होता इंट था सुनने होता है ठीक है परन्तु पोटेंशियल जो एक किसी भी खोकले गोले के अंदर प्रते के स्थान पर एक समान होता है ठीक है विभाव जो होगा ठीक है गोले के अंदर विभाव हमेशा एक समान होता है परन्तु बैदुत छेत्र की अगर बात करेगा तो यह गोले के अं कि क्यों हो गया है पतने अब बंद अब पीडिए कि अब दोस्तों देखिए यहां अगला है संधारित्र जब कैप्सिटर है short circuit हो जाए तो short circuit कैप्सिटर को ohm meter की द्वारा अगर मापा जाए तो इसका reading सदियो सुनने आएगा अगला है कि मेगर में scale पर सुरी मेगर मेगर में जो scale होती है ठीक है तो उसमें दाइं और सुनने होता है और बाइं और इन्फाइनाइट होता है जो मेगर का स्केल होता है जिसके उपर एरो ये लगा रहता है तो बाइं और सुनने होता है और दाइं और ठीक है इसका दाइं और सुनने होता है और बाइं और इन्फाइनाइट होता है जबकि बाइं और इ ठीक है तो मेगर का रीडिंग हमेशा सून दरसाएगा यह हम कहेंगे कि किसी भी मेगर को यदि प्रारम किया गया और उसके टर्मिनल को अपस में लगपतित कर दिया गया तो मेगर की रीडिंग उस अवस्था में सून रहेगी ठीक है मेगर को हमेशा 160 एक सो साथ आर्पीम पर चलाना चाहिए मेगर दो प्रकार के होते हैं एक होता है एनलाग ठीक है और एक होता है ट्रांजिस्टेराइड ट्रांजिस्टेराइड मेगर में हैंडल नहीं होता है जबकि एनलाग जो ट्रांजिस्टेर होता है उसमें handle होता है इसके अलावा एक और होता है जिसको हम digital maker कहते हैं ठीक है दोस्तों आगे चलते हैं आगला लिखा गया है एक DC आदर्स जनितर का regulation तो regulation जो होता है ये V V output minus V input ये चीज होता है ठीक है V output minus V input या output voltage और input voltage का जो difference होगा वो हमेशा सुन नहीं रहेगा ठीक है आदर्स की अवस्ता में तो आदर्स की अवस्ता में कोई input और output में कोई visage difference नहीं होता है तो यहां अगला दिया गया है आदर्स ट्रांसफार्मर का regulation कोई भी ट्रांसफार्मर रहेगा मोटर रहेगा जनितर रहेगा इनका सबका आदर्स की इस्तिति में सुन नहीं होता है regulation क्योंकि यह भी इनमें भी जो एक speed जो होती है यह एनस synchronous speed यह तो लेकाली गती जो होती है rotor गती के समान होती है बराबर बराबर तो इसमें भी संबाव है कि इसका भी regulation अमेसा सुने रहेगा चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अगला point यहां है तो लेकाली motor का regulation सुन होता है generator का हूपर लिखे थे वही point है अ आदरस जो एमिटर होती है होता है इसका अंतुर्ण प्रितौद सून कि आदरस एमिटर में हम मोटे тार और कम प्रितौद वाला आदरस की position में कहेंगे तो इसमें चैंड़े लगता है इस तारका resistance नहीं होता यह नगड़े प्रित वाला तारञा लाय जाता है कि दोस्तों आधर्स एमीटर में जो वायर जो प्योग किया जाता है जो तार प्योग किया जाता है यह मोटा तार होता है इसका रजिस्टेंस नगड़े माना जाता है और जो कुंडली जो बनाई जाती है जो कुंडली बनाई जाती है यह मोटे तार की होती है ठीक है तो जित डिस्टेंस जो है नकड़े माना जाएगा यह काल्पने खोता है परन्तु बास्तिवें कि यह नहीं होता है अगला दिया गया है अगला कुश्यन है संट मोटर पर सूर्ण टेस्ट संट मोटर पर सून टेस्ट संट मोटर पर स्देव सून लोड़ पर किया जाता है क्योंकि एक बार मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी वा अप ciao आपता है संट मोटर पर सुन वर्ण टेस्ट सदेव सुन लोड पर किया जाता है अगला देखेंगे अगला दिया ट्रांस फारवर में ओपन सर्कुट टेस्ट ट्रांस फारवर में ओपन सर्कुट टेस्ट सदेव सुन लोड पर किया जाता है open circuit मतलब कोई परिपथ जब खुला है तो वहां पर कोई load है ही नहीं ठीक है तो जब open circuit test जब हम यूज़ करेंगे तो इसको हम लिखेंगे इस प्रिकार से O, I, L इसका मतलब है open circuit test iron last तो इसके दोवारा iron last का मतलब iron last को ौप क्रोडलास भी कहते हैं या कौर हनियां भी कहते हैं Heimank ये हरा वे सितलता तीक है do रास पीतल की सापेच चुम्बक सीलता सुन्य होती है याद रखेंगे दोस्तों ठीक के मुर्गी के अंडरे में कार वो हर्डेट की मात्राश जिरो 270 होती ठीक है वेग रिडात्मक धरात्मक अत्वा सुन्य हो सकता है विस्थापन रिडात्मक धनात्मक अत्वा सुन्य हो सकता है अगला पॉइंट है यहाँ पर जल सकती सयंत्रों में इनन डोलाई सुन्य अब जल सकती सयंत्रों के साथ कुछ और भी सयंत्र है जैसे सोलर सयंत्र ठी तो स्क्याभे से extract में छोता है इनन नहीं से लाना नहीं पड़ता है सोयमें परक्रिती द्धुण है तो इसमें जो होगा िननकी औलाई सुन्चन्य होगी फीर लिखा है बनादनागी फेर लेकिर में तो इनर्जी मीतर में जो कंट्रोलिंग टार्क होता है परन्तो डिफ्लेक्टिंग टार्क होता है थैंकियो दोस्तो अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगए तो आप अपने मित्रों में सेयर करना ना भूलें अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो एक ट्रिक और है यहाँ इससे आपको याद हो जाएगा कि चालकों की चालकता कितने प्रिस्त होती है यहाँ पर मैंने लिखा है चांद सोय पाताल में इसका मतलब है चांद मतलब हो गया यह चांदी तो चांदी की चालकता 98 प्रिस्त सोने की चालकता 99 प्रिस्त ऐलमिनियम की चालकता 60 प्रिस्त प उसको आसानी से याद करेंगे और उपर यह ट्रिक लिखा है इसको लिख लेंगे चांद सोय पाताल में ठीक है दोस्तों इसी से याद हो जाए आपको यही चीज नीचे मैंने यह डेटेल दिया गया है थैंकियो दोस्तों थैंकियो पर वाचिंग हमारा वीडियो लाइक सब् स्ट्राइब और सेयर जरूर करें थैंकियो